दोस्तो अगर कोई आपकी उमीद से जीता है तो आप भी उसके यकीन पर खरा उतरिये क्यूंकि इंसान उसी से उमीद रखता है जिसको ओ अपने सबसे करीब मानता है अगर मुश्किल में आपने उसका साथ छोड़ दिया तो तो जी जाएगा लेकिन फिर कभी आप पर यकीन नहीं करपाएगा याद रखिये कभी कभी मजबूत हाथों से पकड़ी हुई उंगलियां भी छूट जाती है क्यूंकि रिस्ते ताकत से नहीं दिल से निभाय जाते ह आप किसी को प्यार तो कर शकते हैं लेकिन जब तक आप उसका दिल नहीं जीत लेते तब तक ओ आपको प्यार नहीं करेगा वक्त प्यार और परिवार ये वो चीजें हैं जो मिलती तो मुप्त हैं मगर इनकी कीमत का पता तब चलता है जब ये कहीं खो जाती है इसलिए जि कर किसी से रिस्ताना तोड़ना क्यूंकि मिट्टी की पकड़ बहुत मजबूत होती है और यही मिट्टी जिंदा रहते खाना देती है और जीवन के अंत में घर भी मंजिलों से अपनी डर न जाना रास्ते की परेसानियों से तूट न जाना जब भी जरूरत हो जिन्दगी में किसी अपने की सीसे में खुद को देखना और आगे जाना भरोसे पे ही जिन्दगी टिकी है बरना गाड़ियों के पीछे कोई नहीं लिखता फिर मिलेंगे दोस्तो अगर हम सिर्फ रफतार और काम करने को काम्यावी समझ बैठें तो हमारी गाड़ी बहुत अच्छी चलेगी लेकिन हम कहीं पहुँच नहीं पाएंगे मतलब और स्वार्थ के रिस्ते कोईले की तरह होते हैं जब गर्म होते हैं तो छूने वाले को ही जला देते हैं और जब ठंडे होते हैं तो छूने वाले के ही हाथ काले कर देते हैं जीवन का सबसे बड़ा पराद किसी की आँखों में आशू आपकी बज़ा से होना और जीवन की सबसे बड़ी उपलवधी किसी की आँख में आशू आपके लिए होना क्या खूब लिखा है किसी ने समझ नहीं आता जिन्दगी तेरा फैसला एक तरफ तु कहती है सवर का फल मीठा होता है और दूसरी तरफ कहती है वक्त किसी का इंतजार नहीं करता अच्छे इंसान की सबसे पहली और सबसे आखरी निसानी ये है कि वो उन लोगों की भी इज़त करता है जिनसे उसे किसी किस्म के फाइदे की उमीद नहीं होती हमें अक्सर महसूस होता है कि दूसरों का जीवन हमसे अच्छा है लेकिन हम भूल जाते हैं कि उनके लिए हम भी दूसरे हैं जो रिष्टे दिलों में पला करते हैं वही चला करते हैं बरना आखों को पसंद आने वाले तो रोज बदला करते हैं दुनिया में हजारों रिष्टे बनाओ लेकिन उन हजारों रिष्टों में से एक रिष्टा ऐसा बनाओ कि जब हजारों आपके खिलाप हों तब भी वह आपके साथ हो। उन्हें आते हैं जो हमें अपना समझते हैं सब दुख दूर होने के बाद मन प्रसन होगा ये आपका भ्रम है मन प्रसन रखो सब दुख दूर हो जाएंगे ये हकीकत है सिर्फ खड़े होकर पानी देखने से आप नदी पार नहीं कर सकते उसकी कदर करने में जरा भी देर मत करना जो इस दौर में भी आपको बक्त देता हो स्रेय मिले ना मिले अपना स्रेष्ट देना कभी बंद ना करें क्यूंकि आसा चाहे कितनी भी कम हो निरासा से बहतर होती है वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना मत भूलिएगा और ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियोज देखते रहने के लिए आप मारे चैनल ग्यान मन्थन को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आप मारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए जानते रहिए धन्यवाद जय हिंद